सभी को जहिंद एंड वेलकम तो आवर चैनल दे इन्विक्टर से इंजिनर हम आज की लेक्चर में कम्प्यूटर फंडामेंटल में जितने भी आपकी कम्प्यूटर से लेटेट जितनी भी आपकी अब्रिवेशन है यानि फुल फोन है उन सभी को कवर करेंगे कोशिश जो है उनको कवर करें इसमें अगर सबसे पहले बात करें तो आपका कम्प्यूटर शब्द आता है तो इसकी जो आपकी डेफिनेशन है वो तो सबने पड़ी होगी लेकिन इसके अगर फुल फोन की बात करें तो वह होती है आपकी कॉमनली ओपरेटेड मशीन पर्टीकुल जो शिम्बल्स और जितने भी आपके नुमेरिकल्स वाली जो अवरीवेशन है उसको देखते हैं तो सबसे पहले आपका है और जो एक्सक्लेमेशन मार्क है तो यह उता आपका शी बैंक या इसको हैश बैंक भी बोलते हैं यह आगे आपका श्लैश डोट इसमें एक आपका डोट कमर्शियल यानि कोई वी वेबसाइट जो है वह आपकी कमर्शियल वेबसाइट है नेक्स्ट आपका वन जी यानि फर्स्ट जेनरेशन प्रोग्रामिंग लेंग्विश वन एन एफ वन एफ वह था आपका फर्स्ट नॉर्मल फोर्म और किसी को भी अगर इस कि में लिखा हो हूब आपको 10B2 या 10BF यह ब्रस्ट है वह लिए आपका ठैन और जो B का मतलव है इसमें बेस बेस आगया आपका जो हर दिजिट है वह था आपका बेस यानि 10 बेस आगया उसका 2 10 बेस टू 10 बेस एफ इसमें आपका हंडेड है तो हंडेड बेस एफ अगर आपको दिया हो 286 तो हो है आपका इंटल का जो 8286 प्रिसेसर है उसको कहा जाता है 286 शोट में नेक्स्ट आपका 2B1Q यानि 2 Binary 1 Quaternary 2 Binary 1 Quaternary नेक्स्ट आपका 2FA टू फेक्टर ओथेंटिकेशन 2GL इस सेकेंड जनेरेशन प्रोग्रामिंग लेंग्वेज इसमें जहां अगर आपके साथ 3 लगा तो थर्ड जनेरेशन प्रोग्रामिंग लेंग्वेज तो इस तरह से आप 5 जनेरेशन तक लर्न कर सकते हैं नेक्स्ट आपका 2NF यानि सेकेंड नॉर्मल फॉर्म सेम इसमें अगर 3NF हो आपका तो थर्ड नॉर्मल फॉर्म फॉर्म फॉर् अपका 3rd generation partnership project फिर पात करें 3GPP2 की तो 3rd generation partnership project नॉर्मल फॉर्म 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 इसे पीछे पड़ा इन्टेल का 80 386 पॉसेशर गर 486 और 486 बॉसेशर नेक्स्ट इसीए फॉर्म आपका 4B, 5BLF यानि 4 बायत 5 ज लोकल फाइबर नेक्स्ट आपका 4GL यानि 4th Generation Programming Language, 4NF आगे आपका 4th Normal Form, 8B10BLF यानि 8 Byte 10 Byte Local Fiber, बात करें अगर आपको 802.11 तो यह यूज़त आपका Wireless Local Area Network के लिए, अब अगर हम आपके Alphabetically चलें तो A से शुरू करें, जो से पहले जो कम्प्यूटर की है, आपने पीछे भी देखी, तो Commonly Operated Machine पर्टिकुलर्ली यूज़्ट फोर ट्रे टेक्नोलजी, एड्यूकेशन एंड रिसर्च परपस्ते होगे आपका कम्प्यूटर, AAC है आपका Advanced Audio Coding, AI आगे आपका Artificial Intelligence, ARPANET आगे आपका Advanced Research Projects Agency Network, ALGOL, ALGOL आगे आपका Algorithmic Language, Next है आपका ALU, Arithmetic Logic Unit, AOL आगे आपका America Online, API है आपका Application Program Interface, APT हो गया आपका Automatically Programmed Tooling, ARP is Address Resolution Protocol, ASP is Active Server Pages, ATM is Synchronous Transfer Mode, एक इसका Automated Teller Machine भी होता है, एक है ATM का आपका Synchronous Transfer Mode, AVI is Audio Video Interlieve, ASCII जो आपका Coding System है, American Standard Code for Information Interchange, AT is Advanced Technology, AUI is Attachment Unit Interface, Basic is Your Beginner's All-Purpose Symbolic Instruction Code, BCD is Binary Coded Decimal, BHTML is Broadcast Hypertext Markup Language, BMP is Bitmap, BIOS is Basic Input Output System, B2B is Business to Business and B2C is Business to Consumer, जो यह B2B, B2C हैं, यह आपके Models हैं, आपके Business Models, Next है आपका BIU, Bus Interface Unit, BPS is Bytes Per Second, इसमें हम Speed नापते हैं, BCC is Blind Carbon Copy, इससे पहले अगर देखें, CC, CC होती है आपकी Carbon Copy, यह दोनों आपकी Use होती है, E-Mails में, यानि आपको कोई Document जो है, साथ में Attach की है, तो एक होती है आपकी CC, Carbon Copy, यानि जो आप Second Person किसी को भी जो आपने Main Email है आपका, उसकी Copy किसी को भेज रहे हैं, तो वो होती है आपकी Carbon Copy, यानि किसी Other को भी भेज रहे हैं, Same Email, बात करें BCC की तो Blind Carbon Copy, यानि उसके लाब अगर आपको Multiples बहुत सारे लोगों को भेजना है, तो यूज करते हैं BCC, Next is, CAI Computer Added Instruction, CDMA is Code Division Multiple Access, CRT is Cathode Ray Tube, CAD is Computer Added Design, CADD is Computer Added Design and Drafting, CD is Compact Disc, CDRW is Compact Disc Rewritable, यानि ऐसी Compact Disc जिसको हम द्वारा से राइट कर सकें, उसमें डाटा को एंटर कर सकें, Cam Cam is Computer Added Manufacturing, Crom is Computerized Range of Motion, CD-ROM is Compact Disc Read-Only Memory, CMD is Command, CISC is Complex Instruction Set Computers, COBOL is Common Business Oriented Language, CPI is Clock Cycle Per Instruction, Clock or Cycles Per Instruction, PPU is Central Processing Unit, CSS is Your Cascading Style Seats, HTML का एक जो है, डिजाइनिंग पार्ट है, CUI is Character User Interface, DAT is Digital Audio Tape, DDR is Double Data Rate, अगर इसमें अगर हम बात करें, DDR, SDRAM, तो यह होता आपका Double Data Rate, Synchronous Dynamic Random Access Memory, EOS is Disk Operating System, DOC is Data Optimizing Computer, यह Data Optimizing Computer एक अलग से है, एक जो Small OC होता है, वो यूज करते हैं, आपका Document, कि लिए DOC Document, DVD is your Digital Versatile Disc, DVI is Digital Visual Interface, DVDR, यह आपका Digital Versatile Disc Recordable, DVDRW is Digital Versatile Disc Rewrite Table, DBMS is Database Management System, DRAM is your Dynamic Random Access Memory, DDL is Data Definition Language, DHTML is Dynamic Hypertext Markup Language, DML is your Data Manipulation Language, DNS is Domain Name System, DPI is Dots Per Inch, DN is your Distributed Internet Architecture, आपकरें आगे DARPANET यानि D-A-R-P-A-N-E-T, Defense Advanced Research Project Agency Network, जो ARPANET का जो पार्ट था, जो Defense के लिए यूज किया गया, वो होगे आपका DARPANET, DVR is your Digital Video Recorder, E-Commerce is your Electronic Commerce, EDGE, EDGE is your Enhanced Data Rate for GSM, यानि Global System for Mobile Communication, या Global Server Module, भी बात करें इसमें, EDI तो Electronic Data Interchange, EDP is your Electronic Data Processing, ADSEC, ADSEC is your Electronic Delay Storage Automatic Calculator, ADVAC is your Electronic Discrete Variable Automatic Computer, जो बात करें इसमें EB की, तो EB होता है आपका Unit, Memory को नापने का, वो होता है आपका Exabyte, Next बात करें, EIB तो XBbyte, ये भी आपका Unit है, Memory के नापने के लिए, Next is your E-ROM Erisable Read-Only Memory, E-P-ROM Erisable Programmable Read-Only Memory, E-E-P-ROM Electrically Erisable Programmable Read-Only Memory, E-Mail is your Electronic Mail, EFS is your Encrypted File System, EDC is Electronic Digital Computer, ENAIC is Electronics Numerical Integrator and Calculator, FDC is Floppy Disk Controller, FDD is Floppy Disk Drive, बात करें इसमें, FDD is Floppy Disk Drive, OTRAN is your Formula Translation, FTV is File Transfer Protocol, FS is File System, FAT जो आपका Fat है, ये होता आपका File Allocation Table, FPS is Frames Per Second, Flops जो आपका Unit है, Computer की Speed के दिए, Floating Point Operations Per Second, FM is your Frequency Modulation, GB is your Gigabyte, GIB ये होता आपका GB Byte, ये भी आपका Unit है, Memory के और आपने के लिए, GIF जो एक Photo Format है, Graphic Interchangeable Format, GDI is your Graphical Device Interface, GPRS is General Packet Radio Service, GY Graphical User Interface, GBPS is Gigabytes or Gigabits per Second, CGP is Third Generation Project, CGPP is Third Generation Partnership Project, GML is Geography Markup Language, GSM is your Global System for Mobile Communication or Global Server Module, GHZ जो होता आपका Gigahertz, GIGO garbage in garbage out, HDMI जो आपका port होता होता होतो का High Definition Multimedia Interface, HTTP is your Hypertext Transfer Protocol, HTTPS is Hypertext Transfer Protocol Secure, HTML is Hypertext Markup Language, HD is your Hard Disk, HDD is Hard Disk Drive, बात करेंगें आपका HPC, HPC आपका Handheld Personal Computer या High Performance Computer, HP is Heavlet Packard या Horsepower, Heavlet Packard जो आपकी HP Company है, Laptop Computer की, HSDP is your High Speed Downlink Packet Access, ISO is International Organization for Standardization, जो Indian Standard Organization है, ISO, IMAP is Internet Message Access Protocol, Intel is your Integrated Electronics, ISP is Internet Server Service Provider, INFO यापका Information, IP is your Internet Protocol, IPv4, Internet Protocol Version 4, IPv6, Internet Protocol Version 6, IO is your Input-Output System, IOP, Input-Output Processor, IBM is your International Business Machines, IC is Integrated Circuit, ICT, Information Communication Technology, IT is your Information Technology, JAR is your Java Archive, sorry, Archive, J-O-E-E, Java 2 Platform Enterprise Edition, J-A-D is your Java Application Descriptor or Development, J-P-E-E-G is Joint Photographic Expert Group, Joint Photographic Expert Group, J-A-S is your Java Script, J-A-S-P is Java Server Page, K-B is Kilobyte, K-B-D, K-B-D होता है, आपका Keyboard, K-B-P-S, तो यह होता है, आपका Kilobyte Per Second, LAN होता है, LAN होता है, आपका Local Area Network, LCD is Liquid Crystal Display, LED is Light Emitting Diodes, LLL is आपका Low Level Language, MAN is Metropolitan Area Network, MB is your Megabyte or Motherboard, MBBS is Megabytes Per Second, MHZ होता है, आपका Megahertz, M-I-P-S, Million Instructions Per Second, यह भी आपके लिए, SPEED के लिए Unit है, M-I-M-E, Multi-Purpose Internet Mail Extension, M-I-C-R is, Magnetic Ink Character Recognition, M-P-E-G, यह होता, आपका Motion Picture Expert Group, M-P-3 is, M-P-E-G Audio Layer 3, यानि M-P-E-G, आपका Motion Picture Expert Group है, इनके आपके M-P-3, M-P-4, यह सब Motion Picture Expert Group की developed किये है, next आपका M-P-4, M-P-E-G-4, A-V-C, M-P-4, M-P-E-G-4, अभी पीछे पर लिया, जो A-V-C है, आपका Advanced Video Coding, N-A-T, N-A-T is your Network Address Translation, N-I-C is Network Interface Card, N-I-I-T is National Institute of Information Technology, N-T-P is Network Time Protocol, N-T-F-S, यह तापका New Technology File System, OMR, Optical Mark Reader या Recognition, OOP is Object-Oriented Programming, OS is Operating System, OpenGL is Open Graphics Library, OSI is Open System Interconnection, PC is Personal Computer, TPPOA is Point-to-Point Protocol, over ATM, TPPOA is Point-to-Point Protocol over Ethernet, PDF is Portable Document Format, PHP is Hypertext Pro Processor, sorry, Pre-Processor, PB is Petabyte, PIB is PB Byte, PNG is Portable Network Graphics, PNP is Plug and Play, PDA is Personal Digital Assistant, PDU is Protocol Data Unit or Power Distribution Unit, PPP is Point-to-Point Protocol, PAN is Personal Area Network, PROM is Programmable Read-Only Memory, PCI is Peripheral Component Interconnect, POST is Power-on Self-Test, बात करें, बात करें, आपका PSU, PSU is Power Supply Unit, PNG, PNG जो आपका गेम्स गहारा में बोलता हैं, जो है PNG जो चल रहा है, यो था आपका Packet Internet या Inter-Network Grouper, यान इसमें जो Error है, RAM is your Random Access Memory, RDBMS is Relational Database Management System, ROM is Read-Only Memory, RIP is Routing Information Protocol, RPM is Revolutions Per Minute, RTF is Rich Text Format, SMPS is Switch Mode Power Supply, SMTP is Simple Mail Transfer Protocol, SRM is Static Random Access Memory, SIM जो SIM होती है आपकी, i.e. Subscriber Identity Module, SM is Software Asset Management, और Sequential Access Method, SNAP is Sub-Network Access Protocol, Snowball is your String Oriented Symbolic Language, SDD is Solid State Drive, SW is Software, SIU is Serial Interface Unit, SMS is Short Message Services, SQL is Structured Query Language, EB is your Terabyte, EIB is Debybyte, बात करें TCP की, तो TCP है आपका Transmission Control Protocol, TBFS is Terabyte per Second, पर बात करें TXT, यह होती है आपका Text Format, TAPI आपका है, Telephony Application Programming Interface, UMTS, UMTS is your Universal Mobile Telecommunication System, URL is Uniform Resource Locator, UHF, Ultra High Frequency, USB is Universal Serial Bus, UNIVAC is Universal Automatic Computer, or Universal Non-Integrated Vacuum Equated Computer, UPS is Uninruptable Power Supply, तो UPS आपका Battery आपका बाटरी होती है, Computer के साथ, Uninterruptable Power Supply, UI is User Interface, VAN is Value Added Network, VDU is Visual Display Unit, Virus is Vital Information Resource Undersized, VCD is Video Compact Disc, VHF is Very High Frequency, VGA is Video Graphics Array, VGA is Video Graphics Adapter, या Visual Graphics Adapter, VGA की जो हैं दो हैं आपकी, Video Graphics Array, और Video Graphics Adapter, या Visual Graphics Adapter, VOIP is Voice Over Internet Protocol, VRAM is Video Random Access Memory, VPN, VPN is Virtual Private Network, VRML, आपका Virtual Reality Modeling Language, WAN is Wide Area Network, WAP is Wireless Application Protocol, WORM is Write Once, Read Many, WWW is World Wide Web, WBMP is Wireless Bitmap Image, WLN is Wireless Local Area Network, WMV is Window Media Video, WML is Wireless Markup Language, WINS, WINS is Windows Internet Name Services, WMMA is Windows Media Audio, WMMA is Windows Media Audio, XT is Extended Technology, XMF is Extensible Music File, XML is Extensible Markup Language, XMS is Extended Memory Specifications, XHTML is Extensible Hypertext Markup Language, XSL is Extensible Style Language, Yahoo, यहू जो है आपका, वह है आपका, Yet Another Hierarchical Officious Oracle, Yet Another Hierarchical Officious Oracle, YB is Your Yotabyte, YIB is Your Yobabyte, ZB is Your Zettabyte, जैड आई बीजिवर जैबी बाइट तो इसी के साथ हमने आपके जो बेसिक नंबर और उसके बाद ए टू जैड तक आपकी जितनी भी एब्रिवेशन थी इससे भी काफी ज्यादा एब्रिवेशन हैं बेसिकली लेकिन हमने इसमें जो मोस्ट इंपोर्टेट एब्रिवेशन हैं उनको जो है आपका इंक्लूड किया है उनको कंप्लीट किया है आई होप यह वीडियो लेक्च्छर आपके लिए जो है बेनिफिशल रहेगा थैंक्यू सो मच